नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
अपने जीवन के अंतिम समय तक समाज को निस्वार्थ भाव से समर्पित होकर सेवा कार्य करने वाले दिवंगत समाजसेवी शांतिलाल गांधी की धर्मपत्नी कमलेश देवी गांधी, पुत्र राकेश एवं रितेश गांधी ने उनकी पुण्य स्मृति में मृत शरीर को अधिक समय तक सुरक्षित रखने में सक्षम शव सुरक्षा पेटी फ्रीजर समर्पण सेवा समिति को सेवा हेतु समर्पित की। इस अवसर पर विधायक कृष्णा खोपड़े, समर्पण सेवा समिति के अध्यक्ष पूर्व विधायक गिरीश व्यास, भाजपा विदर्भ संगठन महामंत्री डॉक्टर उपेंद्र कोठेकर, राष्ट्रीय खादी ग्रामोद्योग आयोग के सदस्य Jayprakash Gupta, Nag Vidarbha chamber of commerce के अध्यक्ष अश्विन मेहाडिया, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रमन पैगवार, राष्ट्रीय युवा फ्रंट के अध्यक्ष पिंटू बागड़ी, श्री वर्धमान स्थानकवासी जैन श्रावक संघ Nagpur के सभापति राजेंद्र प्रसाद बैद, जैन सेवा मंडल के अध्यक्ष दिलीप गांधी, भाजपा व्यापारी आघाड़ी Nagpur अध्यक्ष संजय वाधवानी, समर्पण सेवा समिति के सचिव नरेश जुमानी, डॉक्टर महेश तिवारी, अजय टक्कामुरे, रमेश जासोरे, मनोज तिवारी, दिलीप चांदपुरकर, नंदकिशोर अग्रवाल, दिनेश पटेल, रामअवतार अग्रवाल, प्रकाश मुनोत, मनोज बोहरा, संजय बादुले आदि की प्रमुख उपस्थिति रही। समाजसेवी शांतिलाल गांधी के परिवार के सदस्य कल्पना गांधी, राकेश गांधी, एडवोकेट श्वेता गांधी पारख, पूजा गांधी आदि इस अवसर पर प्रमुखता से उपस्थित थे। सिंध का नौजवान क्रांतिकारी हेमू कालानी को सिंध का भगत सिंह कहा जाता है। शहीद भगत सिंह की देश प्रेम के किस्सों से वे बहुत प्रेरित हुए थे। शेर सिंध के नाम से विख्यात क्रांतिकारी शहीद हेमू कालानी ने मात्र 19 वर्ष की आयु में अपने प्राणों की आहुति देकर अंग्रेजी हुकूमत की नींव हिला दी थी। उनका यह बलिदान दुनिया सदियों तक याद रखेगी। हेमू कालानी पर उनके चाचा और बुजुर्ग स्वतंत्रता सेनानी डॉक्टर मंघाराम कालानी का भी काफ़ी प्रभाव था। उनके चाचा महान स्वतंत्रता सेनानी थे। सन 1932 में उनके चाचा डॉक्टर मंघाराम कालानी ने स्वराज सेना गठित की, जिसका सेना नायक उन्होंने क्रांतिकारी हेमू को बनाया। हेमू ने खुशी-खुशी इस जिम्मेदारी को स्वीकार किया। क्रांति के इस वातावरण में सिंध प्रांत का यह किशोर भी क्रांति पथ का राही बन गया। किसे पता था कि यह छोटा सा छात्र भारत के स्वतंत्रता संग्राम को सफल बनाने के लिए अपने दिल में शेरे पंजाब शहीद भगत सिंह की तरह सूली को श्रृंगार बनाने की इच्छा को संजोए हुए है। उक्त विचार प्रसिद्ध व्याख्यानकर्ता एवं संजीवनी फाउंडेशन के अध्यक्ष दादा वाधनदास तलरेजा ने एक कार्यक्रम के दौरान प्रकट किए। पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा, मंगलवारी जोन सभापति प्रमीला मथरानी, कर वसूली समिति सभापति महेंद्र धनविजय व नगर सेविका सुषमा चौधरी के अथक प्रयास से एडवोकेट डीपी लालवानी व मेघराज रुघानी मार्गों का नामकरण किया गया। इस अवसर पर वरिष्ठ नेता घनश्याम दास कुकरेजा, वीरेंद्र कुकरेजा, प्रमीला मथरानी, महेंद्र धनविजय, नगर सेविका सुषमा चौधरी, भाजपा उत्तर मंडल अध्यक्ष संजय चौधरी, महिला आघाड़ी अध्यक्षा डॉक्टर सरिता माने, डॉक्टर विंकी रुघवानी, एडवोकेट दिलीप दानी, नितिन लालवानी, श्रीचंद चावला, प्राचार्य विजय केवल रामानी, घोटकी पंचायत के अध्यक्ष वलीराम सहज रामानी, बैंक कॉलोनी पंचायत के अध्यक्ष केशवदास वाधवानी ने अपने अपने विचार व्यक्त किए। अतिथियों, समाजसेवियों के हस्ते फलकों का अनावरण किया गया। उपस्थित अतिथियों ने एडवोकेट डीपी लालवानी व मेघराज रुघानी का शॉल, श्रीफल व पुष्पगुच्छ देकर भव्य सत्कार किया। अतिथियों ने अपने संबोधन में दोनों समाज सेवकों द्वारा किए गए सामाजिक कार्य की सराहना करते हुए समारोह संपन्न किया एवं सभी को शुभकामनाएं दी। इस अवसर पर वार्ड अध्यक्ष मनीष दासवानी, जगदीश वंजानी, महिला अध्यक्ष उषा दानी, सीमा मेश्राम, राजेश बटवानी, नरेश खुशालानी, जियंदराम चोटरानी, किशोर धनवानी, राजेश धनवानी, विजय तांबे, चिराग गोधानी, संजय हेमराजानी, राजेश भट्ट, मुकेश साधवानी, आशु मोटवानी, नवीन वाधवानी, पूजा मोरियानी समेत कई पदाधिकारी व कार्यकर्तागण उपस्थित थे। सावनेर स्थित अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में विगत दिनों सड़क सुरक्षा सप्ताह कार्यशाला का सफलतापूर्वक आयोजन हुआ। महामार्ग पुलिस चौकी हेटी सुरला महामार्ग पुलिस पाटन सावंगी से सर्वश्री नरेंद्र गौरखेड़े, पीएसआई विलास गावंडे, एएसआई शिवशंकर ठाकुर, गजानन दराडे, दीपक पाचपौर का स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्र ने स्वागत किया। मंडल रेल प्रबंधक ऋचा खरे के मार्गदर्शन में मध्य रेल NAGPUR मंडल द्वारा सोमवार 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर एक ऑनलाइन संगोष्ठी का आयोजन किया गया। इस अवसर पर मंडल रेल प्रबंधक ने इस दिवस की शुभकामनाएं देकर अपने संबोधन में कहा कि जब तक देश का प्रत्येक नागरिक इस ओर अपनी सोच नहीं बदलेगा, तब तक देश की बेटियों को न्याय नहीं मिलेगा। उन्होंने समाज को जागरूक होने और इसमें प्रत्येक की जिम्मेदारी पर अपने विचार व्यक्त किए। मंडल के कार्मिक विभाग के तत्वावधान में आयोजित किए गए इस संगोष्ठी में बालिकाओं की रक्षा, सुरक्षा एवं बालिका बचाओ आंदोलन से जुड़ी डॉक्टर लक्ष्मी श्रीखंडे तथा शहर की वरिष्ठ साहित्यकार प्रभा मेहता ने इस संगोष्ठी में रेल कार्यालय में कार्यरत महिलाओं को संबोधित किया और आज के समाज में बालिका के जन्म और उसकी शिक्षा को लेकर फैली भ्रांतियों, समस्याओं पर प्रकाश डाला और उनके निराकरण के मार्ग बताए। गूगल मीट पर ऑनलाइन तरीके से आयोजित इस वेबिनार में NAGPUR मंडल पर कार्यरत अधिकारी एवं कर्मचारियों ने बड़ी मात्रा में सहभागिता की। कार्यक्रम का सूत्र संचालन पूर्णिमा तलवारे, वरिष्ठ राजभाषा अधिकारी तथा धन्यवाद ज्ञापन मंगेश काशिमकर, सहायक कार्मिक अधिकारी ने किया। सांस्कृतिक मंत्रालय द्वारा शिल्पकार बहुउद्देशीय कल्याणकारी महिला संस्था ने संत तुकडोजी पुतला रोड क्रीड़ा चौक ईश्वर देशमुख शारीरिक शिक्षण महाविद्यालय NAGPUR में राष्ट्रीय स्तर पर रंगोली स्पर्धा आयोजित की। राष्ट्रीय बालिका दिवस व आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर लोगों में जागृति लाने हेतु इस प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है, जिसमें नवयुवक, युवतियां, छोटे बच्चे, महिलाएं आदि ने बड़े उत्साह से भाग लिया व बेहद आकर्षक व सुंदर रंगोलियां बनाकर अपनी कला व भावनाओं का प्रदर्शन किया। इस प्रतियोगिता के दौरान मुख्य अतिथि डॉक्टर शारदा नायडू, प्रिंसिपल ईश्वर देशमुख शारीरिक शिक्षण महाविद्यालय NAGPUR, बालकृष्ण जेठे, वैष्णवी बहुउद्देशीय producer company Nagpur, Sangeeta madam, craft lecturer Hemant Jakate college Nagpur, Kumari Vaishnavi director, हस्तशिल्प producer company Nagpur, Kumari Vidhi senior craft trainer, नच फाउंडेशन संस्था के सचिव शगुप्ता परवीन, प्रीति पेठे अध्यक्ष, माँ जगदम्बा बहुउद्देशीय महिला संस्था, Zafar Ahmed director, embroidery producer company Nagpur आदि ने 110 प्रतिभागियों द्वारा बनाई गई रंगोलियों का अवलोकन कर उनका उत्साह बढ़ाया। इस प्रतियोगिता में भाग लेने वाले सभी प्रतिभागियों को सांस्कृतिक मंत्रालय द्वारा ऑनलाइन सर्टिफिकेट मिला व संस्था द्वारा विभिन्न पुरस्कार दिए गए। यह प्रतियोगिता दर्शकों के लिए भी एक उत्साह का स्वरूप बनी रही और दर्शकों ने सबकी सराहना की। भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक मोर्चा Nagpur शहर की ओर हर बार की तरह इस बार भी पूर्व Nagpur के विधायक कृष्णा खोपड़े की अध्यक्षता में पूर्व मंडल हसनबाग के पूर्व नगर सेवक इब्राहिम चूड़ीवाले के दफ्तर के पास गरीब असहाय जरूरतमंद लोगों को भाजपा Nagpur शहर अल्पसंख्यक मोर्चा के अध्यक्ष मोहम्मद फारूक शेख और विधायक कृष्णा खोपड़े के हाथों 200 कंबलों का वितरण किया गया। मोहम्मद फारूक शेख ने कहा कि विधायक कृष्णा खोपड़े ने पूर्व Nagpur हसनबाग का सबका साथ सबका विकास करके और कब्रस्तान की जमीन व कॉलेज बनाने की योजना बनाई थी, जिससे विधायक कृष्णा खोपड़े ने अपने प्रयासों से केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस से इस क्षेत्र का विकास मंजूर करवाया, जो हसनबाग के लिए कब्रस्तान, सीमेंट रोड, बिजली के पोल और Nagpur के इतिहास में पहली बार हसनबाग क्षेत्र में 1200 जरूरतमंद लोगों को पट्टे दिलवाए हैं। कृष्णा खोपड़े ने वोट का राजकारण न करते हुए हसनबाग में सबका साथ सबका विकास पॉलिसी के तहत काम करके लोगों का दिल जीता है। इसलिए आने वाले चुनाव को देखते हुए लोगों ने खुद निर्णय लेना चाहिए कि सबका साथ सबका विकास काम करने वाली पार्टी को चुनकर लाना चाहिए या फिजूल के आश्वासन देने वाली पार्टी को। आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur द्वारा गणतंत्र दिवस समारोह का 23 से 26 जनवरी 2022 को दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur परिसर में आयोजन किया गया है। इस समारोह में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन केंद्र द्वारा किया जा रहा है। गणतंत्र दिवस समारोह के द्वितीय दिवस 24 जनवरी को कार्यक्रम का उद्घाटन डॉक्टर दीपक खिरवड़कर, निदेशक दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur, गौरी मराठे उपनिदेशक दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur, किशोर हम्पी होली एवं दीपक कुलकर्णी सहायक संचालक कार्यक्रम दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur ने दीप प्रज्वलन कर किया। इस अवसर पर कार्यकारी अधिकारी शशांक दंडे, दीपक पाटिल, श्रीकांत देसाई की उपस्थिति रही। समारोह के द्वितीय दिवस का प्रारंभ विज्ञानेश्वर खड़से द्वारा शहनाई वादन में मधुकंस की मधुर प्रस्तुति से हुआ। इन्हें शहनाई पर निखिल खड़से एवं तबले पर राम खड़से ने साथ संगत की। कार्यक्रम की दूसरी प्रस्तुति स्वर संगम सांस्कृतिक मंच के कलाकारों द्वारा देशभक्ति पर आधारित नृत्य एवं गीत की दी गई। इस कार्यक्रम का प्रारंभ गणेश वंदना से हुआ। गणेश वंदना की प्रस्तुति भरतनाट्यम नृत्य की प्रस्तुति के माध्यम से कामाक्षी हम्पी होली द्वारा दी गई। इसके पश्चात यामिनी पायघन द्वारा एकल गायन की प्रस्तुति दी गई।
महामेट्रो Nagpur अंतर्गत Kasturchand park Sitabardi interchange Khapri metro station और सीताबर्डी इंटरचेंज से लोकमान्य नगर मेट्रो स्टेशन दरमियान 26.5 किलोमीटर मार्ग पर मेट्रो ट्रेन का संचालन हो रहा है। शीघ्र ही 13.5 किलोमीटर मार्ग पर मेट्रो ट्रेन का संचालन होगा। इसमें सीताबर्डी इंटरचेंज से प्रजापति नगर मेट्रो स्टेशन दरमियान 8.5 किलोमीटर और कस्तूरचंद पार्क मेट्रो स्टेशन से ऑटोमोटिव चौक मेट्रो स्टेशन 5 किलोमीटर मार्ग का समावेश है। इसी के तहत भारतीय जीवन बीमा कंपनी ने आज स्वयं मेट्रो ट्रेन पर विज्ञापन लगाने के लिए महामेट्रो को विनंती की थी। इसी के अंतर्गत मेट्रो ट्रेन को भारतीय जीवन बीमा कंपनी के विज्ञापन आवरण पर लगाए गए हैं। महामेट्रो और भारतीय जीवन बीमा कंपनी द्वारा इस संबंधी करार किया गया है और यह करार तीन साल की कालावधि के लिए है। इस करार अंतर्गत दो मेट्रो ट्रेन ऑरेंज और एक्वा लाइन मार्ग के कोच को एलआईसी के विज्ञापन आवरण लगाए गए हैं। इस विज्ञापन के माध्यम से एलआईसी के विभिन्न उपक्रम दर्शाए गए हैं। महामेट्रो के नॉन फायर बॉक्स की संकल्पना में यह बड़ा उपक्रम है। महामेट्रो के प्रबंध निदेशक की संकल्पना के अनुसार अधिक से अधिक नागरिकों ने मेट्रो का उपयोग करना चाहिए। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पाचपावली और प्रगति हॉल दिगोरी में उपलब्ध है।
भारतीय स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव और नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी का अवधारणा से Nagpur शहर के 75 कलाकारों ने गांधी सागर तालाब के पास तीन मार्गों पर स्वतंत्रता से पूर्व और स्वतंत्रता के बाद के भारत के दृश्यों को चित्रित किया। कोविड 19 प्रतिबंधात्मक नियमों का पालन करते हुए गांधी सागर तालाब के निकटवर्ती तीन सड़कों के किनारे इन 75 चित्रकारों के तीन समूह बनाए गए थे। प्रत्येक समूह के लिए पृथक कैनवास और उचित दूरी पर वे चित्र बना सके ऐसी व्यवस्था की गई थी। इस दौरान तीनों मार्गों पर ऐसी सुनियोजित व्यवस्था की गई थी कि इन मार्गों पर यातायात भी बाधित नहीं हुआ। इस अभियान की शुरुआत महापौर दयाशंकर तिवारी ने एक कैनवास पर कूची चलाकर की। इस अवसर पर विधायक विकास कुंभारे, विधायक प्रवीण दटके, शिक्षा समिति के सभापति दिलीप दिवे, गांधी बाग जोन सभापति श्रद्धा पाठक, शिक्षा समिति की उपाध्यक्ष सुमेधा देशपांडे, पार्षद संजय बाल पांडे, खेल अधिकारी पीयूष अंबुलकर, नेताजी सुभाष चंद्र बोस से जुड़े रहे किरडे परिवार के सदस्य सुरेश किरडे, सुवर्णा किरडे, नरेंद्र बरई, शेखर वानस्कर, श्रीकांत गडकरी, प्रकाश जिलारे, राजकुमार कावले, प्रफुल्ल चरडे आदि मान्यवर मुख्य रूप से उपस्थित थे। आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur द्वारा गणतंत्र दिवस समारोह का आयोजन 23 से 26 जनवरी तक दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur परिसर में किया जा रहा है। इस समारोह में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन केंद्र द्वारा किया जा रहा है। गणतंत्र दिवस समारोह का उद्घाटन 23 जनवरी को प्रमोद भावसार, वरिष्ठ रंगकर्मी एवं फिल्म दिग्दर्शक मुंबई डॉक्टर दीपक खिरवड़कर, निदेशक दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur गौरी मराठे, उपनिदेशक दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur आदि मान्यवरों के हाथों दीप प्रज्वलन कर हुआ। इस अवसर पर कार्यक्रम कार्यकारी शशांक दंडे, दीपक पाटिल, श्रीकांत देसाई आदि की उपस्थिति रही। समारोह के प्रथम दिन नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जीवन पर आधारित डांस ड्रामा की मंत्रमुग्ध कर देने वाली प्रस्तुति दी गई। ये प्रस्तुति प्रयास बहुउद्देशीय सामाजिक संस्था Nagpur की कलाकार प्रियंका शक्ति ठाकुर एवं सहकारी कलाकारों द्वारा दी गई। इस डांस ड्रामा में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की भूमिका वरिष्ठ कलाकार अनिल पालकर ने निभाई। कथा लेखन अब्दुल शकील व निर्देशन प्रियंका शक्ति ठाकुर द्वारा किया गया। इस कार्यक्रम का दर्शकों ने प्रत्यक्ष रूप से उपस्थित रहकर तथा केंद्र के फेसबुक पेज पर लाइव तीन से अधिक दर्शकों ने आनंद लिया। ऊर्जा मंत्री एवं Nagpur जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को पत्र लिखकर महावितरण की दयनीय आर्थिक स्थिति का हवाला देते हुए राज्य सरकार की ओर से महावितरण को दिए जाने वाले अनुदान की शेष राशि 7,978 करोड़ रुपए शीघ्र प्रदान करने की मांग की है। मुख्यमंत्री को लिखे पत्र में डॉक्टर राउत ने कहा है कि महावितरण ऊर्जा क्षेत्र की एक अग्रणी कंपनी है जो राज्य में दो करोड़ अस्सी लाख से अधिक उपभोक्ताओं को निर्बाध बिजली की आपूर्ति करती है। इस बिजली आपूर्ति को बनाए रखने के लिए महावितरण विभिन्न बिजली उत्पादन कंपनियों से बिजली खरीदती है। पिछले दो साल में कोविड महामारी, प्राकृतिक आपदा, तूफान और अन्य आपात स्थितियों के कारण एमएसईडीसीएल ने खुद को पहले की तरह भीषण आर्थिक संकट में पाया है। विशेष रूप से कृषि बिजली पंप ग्राहकों के बिजली बिलों के बकाया में इकतालीस हजार एक सौ पचहत्तर करोड़ की भारी वृद्धि हुई है, लेकिन वसूली दर नगण्य है। हालांकि कुछ रिकवरी जरूर हो रही है, लेकिन ये रिकवरी एमएसईडीसीएल के बिगड़ते आर्थिक हालात को रोकने के लिए काफी नहीं है। सार्वजनिक जलापूर्ति योजना और सार्वजनिक स्ट्रीट लाइटों पर कुल मिलाकर 9,138 करोड़ रुपए का बकाया है। प्रशासन ने घोषणा की है कि भारत गणराज्य की तिहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर ऐतिहासिक कस्तूरचंद पार्क में ध्वजारोहण कार्यक्रम सीमित स्वरूप में मनाया जाएगा। पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत झंडा फहराएंगे। कार्यक्रम का सीधा प्रसारण स्थानीय केबल नेटवर्क के साथ साथ फेसबुक और यूट्यूब पर भी किया जाएगा।
गणतंत्र दिवस समारोह के लिए हर साल बड़ी संख्या में आम नागरिक यहाँ आते हैं। इस कार्यक्रम का आकर्षण विभिन्न विभागों का रथ और पथ संचालन है। अपने भाषण में पालक मंत्री ज़िले की प्रगति और उपलब्धियों को जनता के समक्ष प्रस्तुत करेंगे। राज्य सरकार ने इस संबंध में विशेष आदेश जारी कर इस वर्ष कार्यक्रम को सीमित तरीके से करने का निर्देश दिया है, ताकि नागरिकों को कोरोना महामारी के समय सुरक्षित रखा जा सके। इसीलिए प्रशासन की ओर से स्पष्ट किया गया है कि 26 जनवरी को ध्वजारोहण कार्यक्रम में केवल आमंत्रित लोग ही शामिल होंगे। जिलाधिकारी आर विमला ने सोमवार सुबह आठ बजे कस्तूरचंद पार्क का दौरा किया और तैयारियों का जायजा लिया। इस अवसर पर निवासी उपजिलाधिकारी विजया बनकर, लोक निर्माण विभाग के कार्यपालक अभियंता जनार्दन भानु से पुलिस बल के वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित थे। जिला कलेक्टर ने कोरोना संबंधी एहतियाती उपायों का पालन करने के निर्देश दिए। तीस जनवरी को महात्मा गांधी की पुण्यतिथि मनाई जाती है और हैरानी की बात यह है कि इसी दिन गांधी जी के हत्यारे नाथुराम गोडसे पर फिल्माई गई movie why should I killed Gandhi OTT पर रिलीज़ होने जा रही है। इसके खिलाफ विरोध प्रदर्शन Nagpur शहर युवक कांग्रेस उपाध्यक्ष वसीम खान के नेतृत्व में किया गया। साथ ही ये मूवी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ न करे, उसे प्रतिबंधित करने की मांग से संबंधित ज्ञापन कांग्रेस प्रतिनिधि मंडल ने Nagpur के जिलाधिकारी को सौंपा। ये निवेदन दरअसल कलेक्टर के माध्यम से भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भेजा गया है। इस मौके पर वसीम खान ने कहा कि नाथुराम गोडसे हिंदुस्तान का पहला आतंकवादी है और ऐसे आतंकवादी जिसने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का कत्ल किया, उसे ये मूवी हीरो बताती है और महात्मा गांधी का अपमान किया गया है। ये मूवी आम जनता में भ्रम फैलाने का काम कर रही है, अतः इस फ़िल्म पर प्रतिबंध लगाया जाए, ये मांग उन्होंने की। प्रतिनिधिमंडल में ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष गोपाल पट्टम, कांग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष आशीष दीक्षित, सचिव राजा चिलाटे, आसिफ शेख, अजित सिंह, पवन चांदपुरकर, फिरोज खान, संकेत नितनवरे, जिशान खान, प्रतीक बावनगड़े, अतुल आदि उपस्थित थे। कांग्रेस पार्टी को मज़बूत बनाने हेतु पार्टी के युवा कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों ने संकल्प लिया है। इसी पहल के तहत शहर कांग्रेस अध्यक्ष विधायक विकास ठाकरे, विभागीय अध्यक्ष ओवैस कादरी, अल्पसंख्यक कांग्रेस शहर अध्यक्ष इरशाद अली, पश्चिम Nagpur अध्यक्ष रिजवान खान रुमवी की उपस्थिति में कई युवा कार्यकर्ताओं ने कांग्रेस में प्रवेश किया। इस दौरान विधायक ठाकरे ने युवाओं से संगठन को मज़बूत बनाने और आगामी Nagpur महानगर पालिका चुनाव को देखते हुए बूथ स्तर हर प्रभाग में टीम बनाकर काम करने की अपील की है। पद नियुक्ति कार्यक्रम में पश्चिम Nagpur और Nagpur शहर अल्पसंख्यक विभाग उपाध्यक्ष शेख एजाज, Nagpur महासचिव मोबिन मुकीम राजा, पश्चिम Nagpur उपाध्यक्ष युवा नेता रिजवान शेख, फैजान अली, हैदर अली, तुषार रोकड़े, कैफ अली, महासचिव पद पर नियाज बेग, अमित कलमवार, मुश्ताक अली, गणेश पाटिल, रिजवान आलम, महेंद्र बागडे, हरीश खान, रोहित तायवाड़े, निसार खान, आकिब शेख, अक्षय दिवेकर, नावेद खान, अनवर अहमद की नियुक्ति की गई। इस अवसर पर हाजी समीर, जुनैद अहमद, योगेश कुंभलकर आदि उपस्थित थे।
शिवसेना की ओर से उपजिला प्रमुख नगर सेवक ज्ञानेश्वर नाना जोड़े के प्रमुख उपस्थिति में नेताजी सुभाष चंद्र बोस एवं हिंदू हृदय सम्राट शिवसेना प्रमुख स्वर्गीय बाला साहेब ठाकरे के जयंती पर पुष्पगुच्छ अर्पण कर अभिवादन किया गया। इस अवसर पर बंसराज बांगड़कर, विजय सिंह चौहान, राजू गिदोंडे, किशोर महादुले, जगजीत सिंह रेणु, पांडुरंग बोकड़े, नारायण अग्रवाल, गोपाल नेलकर, अभिलाष गणेशकर, किशोर गौरीकर, दीपक देवीकर, राहुल धांडे, रमा दफड़े, राहुल टोंगसे, आलोक भगत, राजू वरजुरकर, सुनील ढेंगरे, राजेंद्र क्षीरसागर, राजू महाकाड़कर, दिलीप मोरे, नारायण कड़ू, चंदेल गुरुजी, रूपचंद झाड़े, विष्णु भोले, नागोराव हटवार, मोहन शाहू, विनायक बदले, रवि मौंदेकर, सारंग अड़सठ, प्रवीण शिल्लारे, नकुल गमे, धीरज डहाके, विक्रांत झाड़े, राजू भोयर, नंद किशोर कापसे, शैलेश कावले आदि शिवसेना के पदाधिकारी, शिवसैनिक एवं परिसर के प्रतिष्ठान नागरिक उपस्थित थे। महिला पतंजलि महाराष्ट्र पूर्व ने मकर संक्रांति के अवसर पर योग का संदेश दिया। शोभा भाग्य के अनुसार ऑनलाइन और ऑफलाइन कार्यक्रम में बड़ी संख्या में महिलाओं ने सक्रिय रूप से हिस्सा लिया। महाराष्ट्रियन पोशाक लुगड़ा में महिलाओं ने योग तथा सूर्य नमस्कार किया। शिव अल्पसंख्यक सेना महाराष्ट्र के उपाध्यक्ष महबूब भाई के आदेशानुसार अनीस भाई, प्रतीक व संतोष ठाकुर के मार्गदर्शन में विदर्भ के संपर्क प्रमुख विनोद कल्याणी के नेतृत्व में बाला साहेब ठाकरे की जयंती के अवसर पर गणेश टेकड़ी में गरीबों में भोजन, मास्क और फल वितरण किया गया। इस सराहनीय पहल में Nagpur जिला प्रमुख जिशान काजी, बंटी पांडेल, प्रशांत गोलछा, संजय कसौधन, सुमित लिल्हारे, निरंजन, पीयूष, शुभम बोलधन, सोहेल भाई आदि मान्यवर उपस्थित थे। नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष अश्विन प्रकाश मेहाड़िया के साथ चेंबर के पदाधिकारियों ने महाराष्ट्र राज्य की महिला व बाल विकास मंत्री यशोमती ठाकुर से Nagpur में सदिच्छा भेंट की। अध्यक्ष अश्विन प्रकाश मेहाड़िया ने चेंबर की ओर से दुपट्टा पहनाकर व पुष्पगुच्छ देकर उनका सत्कार किया। उन्होंने कहा कि कोरोना महामारी के कारण गत दो वर्षों से स्कूल, कॉलेज व शैक्षणिक संस्थान अधिकतर समय बंद रहने के कारण बच्चों की शिक्षा पर बहुत बुरा असर पड़ रहा है। बच्चों के सर्वांगीण विकास को ध्यान में रखते हुए विदर्भ में भी जल्द से जल्द स्कूल, कॉलेज, शैक्षणिक संस्थान व कोचिंग क्लासेस शुरू करने की व्यवस्था करनी चाहिए। अध्यक्ष अश्विन प्रकाश मेहाड़िया ने साथ ही ये भी कहा कि गत दो वर्षों से इस महामारी के कारण मंगल कार्यालय, सामाजिक सभागृह बंद होने के कारण इस व्यवसाय से जुड़े लोगों की आर्थिक परिस्थिति बहुत खराब हो गई है और ये इंडस्ट्री आर्थिक रूप से बहुत पिछड़ गई है। उन्होंने मंत्री महोदया से ये भी निवेदन किया कि वे मुख्यमंत्री से चर्चा कर मंगल कार्यालय को पुनः शुरू करने की व्यवस्था कराएं तथा वैवाहिक समारोह में कम से कम 200 लोगों को आमंत्रित करने की अनुमति दी जाए।
तो nagpur_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।